बॉलिवूड अभी नेता अभी शेक बच्चन लोगडाउन को दरान कोरोना वायरस से पीडित हो गए थे लेकिन अब आपने आपको काफी तरो ताजा महसूस कर रहे हैं जानकारी देदे अभी शेक बच्चन काफी समय से किसी फिल्म का हिस्सन नहीं बने लेकिन कुछ समय से उनको लेकर कई चर्चाय चल रही है पता चला है कि अभी शेक बच्चन जो बिग बी के सन है बड़े बैनर की फिल्म में नजर आने वारे हैं जिसके लिए वो तयारिया कर रहे हैं जमकर जानकारी देदे कि लाइका प्रोडक्शन की इस समय कई धमाकेदार फिल्में बना रहे हैं इसके पहले भी ये प्रोडक्शन हाउस 2.0 जैसी कई महंगी फिल्म में नजर आए हैं इसके अलावा ये कमल हसन की फिल्म इंडियन 2 और मडी रतनम की मल्टी स्टार पोनियन सेलवन को लेकर चर्चा में चल दाए हैं ख़बर आई है कि इसी प्रोडक्शन हाउस से अब इस एक बच्चन को एक शानदार ओफर आया है जानकारी देदे कि अगर ऐसा होता है कि तो ये फिल्म जूनियर बच्चन की अब तक की सबसे महंगी फिल्म होगी पिंक विला की एक खबर के मताबिक ये प्रोडक्शन हाउस साउथ से लेकर अब हिंदी फिल्म में अपना जल्वा दिखाने को लेकर बेकरार है और जब जल्वा बिखेरने के लिए आएगा तो कुछ बड़ी ही काम के साथ आएगा अगर अभिशेक बच्चन की इस फिल्म की बात करे तो इस प्रोडक्शन हाउस ने खुद अभिशेक बच्चन को एक प्रोजेक्ट के लिए ओफर भेजा फिल्म अभिशेक बच्चन लीड रोल में नजर आ सकते हैं इस प्रोजेक्ट को लेकर आधिकारी का एलान तो नहीं हुआ है लेकिन इसका नाम 65 केरट हो सकता है वर्फरन की बात करे तो अभिशेक बच्चन दा बिग बुल को लेकर चर्चा है जिसकी शूटिंग हो चुकी है तो ऐसे में अभिशेक बच्चन की बापसी काफी धमाकेदार होने वाली है बॉलिवुड इंडिस्ट्रीज में जहें इतने समय से काफी दिनों से बॉलिवुड इंडिस्ट्रीज की लाइम डैट से बाहर थे और वैब सीरीज में नहीं डेब्यू किया ब्रीट से काफी अच्छी वैब सीरीज सी देखने में काफी दिल्चस्प लेगी हाँ लेकिन थोड़ा बहुत स्टोरी में काफी जादा खीचा गया था इसी वज़े से थोड़ी बोरिंग कर गई लेकिन अभी शेख बच्चन बहुत जल्द वापसी करने वाले उनके फैंस तयार हो जाईए कुछ बड़ा देखने के लिए अभी शेख बच्चन के दुवारे जो हम उमीद भी करते हैं आपकी सूपर स्टार की अपकमी फिल्म के बारे में जाना चाहते हैं कॉमेंट सेक्षन आपके लिए खुले वे हैं कॉमेंट्स करके जूर बताएं धन्यवाद